दोस्तों, तेजस एयरक्राफ्टों को निर्माण करना खाली भारत के बेड़े में इंडिजीनियस एयरक्राफ्टों को शामिल करने के इरादे के तहत ही नहीं, बल्कि भारत को टेक्नोलॉजिकली या फिर कहे तो डिफेंस प्रोडक्शन वाइज आगे बढ़ाना भी है। दुनिया में कई सारे ऐसे देश है जो अन्य देशों से कंपोनेंटों को इम्पोर्ट करके अपने देश में असेंबल करके एयरक्राफ्टों को अपना बताता है, पर भारत इस तरीके से अपने देश के टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन को आगे नहीं लेना चाहता है, बल्कि भारत जिन एयरक्राफ्टों का निर्माण कर रहा है उसमें अधिक से अधिकतम इंडोजीनियस कंपोनेंटों का भी इस्तेमाल कर रहा है। और दोस्तों, अब तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को लेकर बताया जा रहा है कि इसमें भारत के द्वारा 70 प्रतिशत लोकल कंपोनेंटों का इस्तेमाल किया जाएगा। मतलब पहले के तेजस मार्क वन और मार्क वन ए जैसे एयरक्राफ्टों के तुलना में इसमें और अधिक इंडिजीनियस कंपोनेंटों का भूमिका होगा और भारत के कंपनियों के द्वारा इसमें और अपना अधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाया जा सकेगा। दोस्तों, बताया जा रहा है कि इस हफ़्ते LCA Tejas AF Mark two project को लेके Critical Design Review हो सकता है और ये Critical Design Review का नारा रहेगा cutting edge technology and more indigenisation, मतलब अधिक से अधिक भारतीय इक्विपमेंटों के साथ Cutting-edge technology के डेवलपमेंट करना। इस हफ़्ते होने वाले Critical Design Review में आशा किया जा रहा है कि भारत के कई सौ कंपनियों को एडवांस aircraft project में अपने भूमिका निभाने का एक बहुत बड़ा मौका मिल सकता है, क्योंकि दोस्तों हाल ही में ADA के सोर्सेस के द्वारा जानकारी दिया गया है कि तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट मतलब भारत द्वारा बनाए जाने वाले 4.5 जनरेशन के मीडियम वेट एयरक्राफ्ट में करीबन 70 प्रतिशत Indigenous Component होगा, जबकि यही संख्या तेजस मार्क वन ए में करीबन बासठ प्रतिशत था। और इसमें खाली इंडिजीनियस कंपोनेंटों को नहीं बल्कि एडवांस टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल किया जा रहा है, जो संपूर्ण रूप में स्वदेशी तरीके से निर्माण हुआ है। तेजस एयरक्राफ्टों को अधिक इंडिजीनियस बनाने के लिए इसमें इस्तेमाल होने वाले छोटे से छोटे और बड़े से बड़े कंपोनेंटों को जो कि विदेशी कंपनियों से इंपोर्ट किया गया है उसे स्वदेशी कंपोनेंटों से रिप्लेस भी किया जा रहा है। ADA के सोर्सेस की तरफ़ से यह भी जानकारी दिया गया है कि ADA द्वारा ऑलरेडी रॉ मटेरियल के अवेलेबिलिटी और प्रोडक्शन को लेके काम को संपूर्ण किया जा चुका है और ADA करीबन 410 प्राइवेट फार्म जो कि पूरा देश में बिछा हुआ है उन्हें सप्लाई लाइन और रिप्लेसमेंट यूनिट और अदर कंपोनेंटों के लिए आगे ला रहा है। जबकि यही संख्या अगर तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो उसमें करीबन 344 था, मतलब पहले के मुकाबले में अब इसमें प्राइवेट और लोकल कंपनियों की भूमिका काफी अधिक बढ़ चुका है। तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन या फिर कहे तो प्रोटोटाइप बिल्डिंग को लेकर पहले भी रिपोर्ट आ चुका था कि इसके जो लॉन्ग वेटेड CDR मतलब Critical Design Review है यह असल में जुलाई महीने में होने वाला था, लेकिन ये पोस्टपोन्ड हो गया और फाइनली इसे नवंबर 15 के दिन कंप्लीट करने का बात कहा गया, जबकि इसमें 20 सब सिस्टम और इंडिविजुअल कंपोनेंटों को इंडियन एयरफोर्स के द्वारा क्लियर किया जाएगा। मटेरियल कटिंग उसके बाद जल्द ही शुरू होगा और कंपोनेंटों के एक्विजिशन भी शुरू होगा। एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि दिसंबर 2022 से पहले एयरक्राफ्टों को रोल आउट किया जाए और दिसंबर 2023 से पहले एयरक्राफ्टों के फर्स्ट फ्लाइट को संपूर्ण किया जा सके। दोस्तों, इंडिजीनियस तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों में अधिक से अधिकतम इंडिजीनियस कंपोनेंटों को शामिल करने के पीछे और एक बड़ा मकसद यह है कि भारत के डिपेंडेंसी भी अन्य देशों के कंपनियों से कमे और साथ ही साथ भारत को इन एयरक्राफ्टों को एक्सपोर्ट करने के मामले में भी ज्यादा मुश्किलों का सामना ना करना पड़े।
एग्जाम्पल के रूप में आप लोगों को अर्जेंटीना का ही कॉन्ट्रैक्ट को बता दे, जहां पे कई सारे देश अर्जेंटीना को फाइटर एयरक्राफ्ट सप्लाई करना भी चाहता है और अर्जेंटीना उनसे एयरक्राफ्टों को खरीद भी सकता है, लेकिन ब्रिटेन के भूमिका के वजह से ना ही वो देश कर सक रहा है और ना ही अर्जेंटीना खरीद पा रहा है। मतलब अगर भारत द्वारा अन्य देशों के कंपोनेंटों को अपने एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल किया जाएगा तो भविष्य में उन देशों के परमिशन के बिना भारत इन एयरक्राफ्टों को एक्सपोर्ट नहीं कर पाएगा। और ऐसे क्रिटिकल कंडीशन भविष्य में ना आए बोल के अभी से ही भारत के द्वारा तैयारी किया जा रहा है और संभावित इसी तैयारी को मजबूत करेगा भारत के ये प्राइवेट कंपनीज और सप्लाई लाइन। जबकि दोस्तों तेजस एयरक्राफ्टों के मार्क वन वर्जन के बाद मार्क टू वर्जन में जिस तरीके से स्वदेशी कंपनियों के भूमिका को बढ़ाया गया और इंडिजीनियस कंपोनेंटों को बढ़ाया जा रहा है, उससे हम ये भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इसके बाद एएमसीए और ट्विन इंजन डेकवेस जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों में विदेशी कंपोनेंटों की संख्या लगभग ना के बराबर होगा और भविष्य में हमें जल्द ही ऐसे एयरक्राफ्ट भी देखने को मिलेगा जो हंड्रेड परसेंट स्वदेशी कंपोनेंटों से निर्माण हो। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।